आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं एक पॉडकास्ट में गया था और वहां पे ये टॉपिक डिस्कस हुआ कि क्या भारतीय obsessed हैं, तो मैं इस बात पे रोशनी डालना चाहूंगा, ठीक है, कि क्या भारतीय सेक्स को लेकर obsessed है। देखिए, ये एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, बट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये चीज़ इंट्रिंसिक है, इनबिल्ट है हर किसी में। सारी स्पीशीज में रिप्रोडक्शन जो चैप्टर हम स्किप करते हैं, बट वो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ पर नज़र डालेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों दो मिनट आपका लेना चाहूँगा। कल हमारे बैच क्लोज होंगे, तो कल लास्ट डे है। इस कोर्स को आप ज़रूर अवेल करें, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत हमारे समाज में है पोर्नोग्राफी, ठीक है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इसको हम जड़ से मिटाएंगे। लेवल थ्री में तो ये साइकोलॉजिकल कोर्स है बेसिकली, कोई भी ले सकता है। लेवल थ्री में ये होने वाला है कि आप जो चाहेंगे वो हो जाएगा, सिर्फ पाँच सौ रुपये का नौ महीने की वैलिडिटी के साथ। इस कोर्स को ज़रूर अवेल करें, क्योंकि कल लास्ट डे है। हर दिन हम नई टेक्निक, सेवेंटी फाइव डेज बहुत हमारा सक्सेसफुल रहा। ऐप को डाउनलोड करें वरना वेबसाइट विजिट करें, और वैलिडिटी आपकी कल से ही शुरू होगी। कॉम्बो ले सकते हैं आप seventy five days plus hundred days का, जो जिसकी एक साल की वैलिडिटी है। तो अब हम अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं, कंट्रोल्ड और अनकंट्रोल्ड। सेक्सुअल एनर्जी सबसे पावरफुल एनर्जी होती है, हम सबको पता है, ठीक है ना। अब याद रखिएगा कि ऐसा तो है नहीं, डिजायर आना नॉर्मल है, हर स्पीशीज में, हर प्रजातियों में डिजायर होती है, हर प्रजाति जितनी भी है, ठीक है। लेकिन एक, एक समय आता है, कहते हैं ना कि एक पर्टिकुलर ऋतु आती है, एक सीजन में ये इच्छाएं जागृत होती है, क्योंकि नेचर ये कहता है कि आप इसी सीजन में जो है वो संभोग करिए और पृथ्वी का बैलेंस बना रहे, क्योंकि हर एक स्पीशी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इकोलॉजिकल साइकिल में। अब इंसान एक ऐसा प्राणी है, एक ऐसी प्रजाति है जिसको यह हर वक्त चाहिए। अब देखिए, मैंने बताया कि यहां प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम यह है कि एक है कंट्रोल्ड और दूसरा है अनकंट्रोल्ड। पहले के ज़माने में जब हमारा वैदिक पीरियड था तो उसमें क्या था ना, आश्रम सिस्टम पूरा चलता था, ठीक है। अब उसमें क्या चार स्टेजेस होती थी। पहली स्टेजेस थी ब्रह्मचर्य, जब आपको सबसे ज्यादा सेक्सुअल अर्ज होती है पंद्रह साल से तीस साल के बीच में। उसी दौरान पंद्रह साल से तीस साल नहीं, मतलब आप मान के चले कि जब आपकी प्यूबर्टी आने लगती है और उसके बाद पूरा एडोलेसेंट तक पच्चीस साल तक आपको ब्रह्मचर्य का मतलब होता था कि आपको अपनी सेक्सुअल एनर्जी को कंट्रोल करना है, ठीक है। अब उसमें बहुत सारी टेक्निक सिखाई जाती थी, उसमें योग सिखाया जाता था, उसमें मेडिटेशन सिखाया जाता था, कैसे चीज़ों को you know हम कंट्रोल कर सकते हैं, अपने सेंसेस पे कैसे कंट्रोल रख सकते हैं। इससे आपकी इनर जो पावर है वो जागृत होती थी, वो सेक्सुअल एनर्जी आपकी पावर में वो कंट्रोल्ड होती थी, तो एक ऑर्डर मेंटेन रहता था। आज क्या, आज के ज़माने में अगर बात करते हैं तो सिर्फ भारत की बात नहीं है। You won't believe कि सबसे ज़्यादा रेप भारत में नहीं होते हैं। अमेरिका और यूके का ज़रा आप रिकॉर्ड उतार के देख लीजिए, वहां पे जापान और कोरिया में आप मान के चलिए कि वहाँ पे सेक्सुअल वायलेंस के जो केसेस हैं वो कितने ज्यादा हैं, आप जरा उठा के देखिए कितने बदतमीज हैं, किस तरीके से वो औरतों को ट्रीट करते हैं, आपके होश उड़ जाएंगे, है ना। प्रॉब्लम क्या है कि जब ये अनकंट्रोल्ड हो जाए, आज के ज़माने में हम सीधा स्टेप फोर पे चले गए हैं। हम, हमने ना अपने बच्चों को योग दिया ना कुछ सिखाया, और बच्चे खुद से ही सीख रहे हैं। दो चीजें हैं, एक फ्रीडम और दूसरा इसको रोकना। जहां पे सेक्सुअल फ्रीडम होती है वहां पे टेंटेटिव और सेक्सुअल फ्रीडम होनी चाहिए। जो मामले हैं वो ठीक ठाक, वो बैलेंस में रहते हैं, मतलब एक तरीके से वहां पे एनर्जी, मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि कंट्रोल में रहती है, बट हाँ कि वहां पे काफी, क्योंकि देखिए क्या होता है कि सेक्सुअल फ्रीडम का मतलब ये होता है, उसको गलत तरीके से मत लीजिए, इसका मतलब ये है कि awareness is very very important, है ना। आपको समझाना है, बॉडीज के एक एक पार्ट को समझना है, सिचुएशन को एक बायोलॉजिकल तरीके से चीजों को समझाना है, ज्ञान देना है, ठीक है। हमारे यहां भारत में एक तरफ कामसूत्र है, हमारे यहां अजंता एलोरा खजुराहो के मंदिर हैं जिसमें ओपनली सेक्स जो है वो दर्शाया गया है। ये क्यों है? ये सेक्सुअल फ्रीडम का प्रतीक है, ये एक अवेयरनेस है, है ना, इस ताकि आप इस एनर्जी को कंट्रोल कर सके। दूसरी चीज, दूसरा आता है जहां पे सेक्स को सेक्सुअल फ्रीडम नहीं होती, जैसे बहुत सारे इस्लामिक देश, अब पाकिस्तान की बात करते हैं, वहां पे बोलते हैं कि धर्म है ये फलाना ढमक, बहुत चीजें को उन्होंने सेक्सुअल फ्रीडम को बिल्कुल दबा दिया गया। अब देखिए ये एक ऐसी चीज इसको आप दबा नहीं सकते। क्या होता है कि जैसे पानी है, पानी पाइप से आ रहा है, अगर आप पाइप को ऐसे पकड़ लोगे तो वो फट जाएगा पानी, आप समझ रहे हो। जब भी आप अपनी सेक्सुअल एनर्जी को दबाओगे वो फट के बाहर आनी ही आनी है, वो फ्रस्ट्रेशन आएगा, एंगर आएगा। और सबसे बड़ी बात, इन्हीं देशों में सबसे ज्यादा हिंसा होती है औरतों के खिलाफ। पंजाब में, पाकिस्तान का जो पंजाब है, वहां पर रेप इमरजेंसी घोषित कर दी गई थी। हमने ईरान में देखा, हमने नादिया मुराद के साथ देखा क्या हुआ, आईसिस ने क्या किया, धर्म के नाम पे क्या क्या किया। तो बात इतनी सी है कि जहां पे सेक्सुअल फ्रीडम नहीं है वो और डेंजरस है। भारत की बात करते हैं, भारत में अभी हाल ही में कुछ समय से सेक्सुअल फ्रीडम उतनी नहीं है, ना चीजों को बताया जा रहा है, ठीक है। जब बताया नहीं जा रहा है तो फिर वही है कि जब आप देखिए सेक्स तो अवेलेबल है हर जगह, ऐसा कंटेंट अवेलेबल है, लेकिन उसकी जानकारी नहीं दी जा रही है। आरजी कर मेडिकल के केस में वो पॉर्न एडिक्ट था। अगर आप अपने बच्चों को इसकी जानकारी नहीं देंगे, सेक्स एजुकेशन नहीं देंगे, तो क्या होगा, वो इधर उधर से सीखेगा। और सबसे फोन है सबके पास, और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पॉर्न, ये पॉर्न बर्बाद करता है, आपके रिलेशनशिप खराब करता है ये।
आपकी हेल्थ, मेंटल हेल्थ खराब करता है और ये बहुत ही रेडिली अवेलेबल है। आपकी जो गोल है उसको बर्बाद करता है, आपको हिंसक बनाता है। रिलेशनशिप कैसे, डोपामिन, एक बार आपने देखा डोपामिन रिलीज हुआ, दूसरे में मजा नहीं है, फिर ऐसे करते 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 आप अंदर घुसते गए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आप पॉर्न देखते गए और उस एक्सट्रीम लेवल पे चले गए कि आपको पता ही नहीं चला कि मैं कर क्या रहा हूं, ये मुझसे क्या हो रहा है। ये भारत में आजकल दिक्कत है। भारत में ये कंटेंट रेडिली अवेलेबल है, लेकिन इसकी कोई बात नहीं करना चाहता, हर कोई इसमें अकेला है। इसीलिए हमने ये, जैसे एक बच्चा था बिल्कुल बर्बाद, मतलब आप ये समझ, बर्बाद का इन द सेंस कि वो बेचारा बहुत परेशान था और बहुत ही ब्रिलियंट था, और उसने ये हमसे बोला जब वो 75 डेज में आया था कि उसने कहा कि सर हम, मुझे छोड़ना है कुछ भी करके। 75 डेज में हर दिन हमने नई टेक्निक और उसके ऊपर बहुत, मतलब बहुत लोगों के ऊपर ध्यान दिया, आईआईटी निकाल लिया उसने। ऐसे ही एक रिलेशनशिप खराब होने वाली थी, डाइवोर्स तक आ गया था ये कोर्स, मतलब जब 75 डेज में जब वो एनरोल हुए। कहने का मतलब ये है कि इन चीज़ों को भी कंट्रोल किया जा सकता है। कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये ऑब्सेशन बन जाएगा। और भारत में ये, भारत नहीं पूरी दुनिया में ये दिक्कत है, पूरी दुनिया में ये दिक्कत है, ठीक है। अवेयरनेस नहीं है, और जब आपको ये चीज़ें बताई नहीं जाएंगी तो फिर आप इन्हीं चीज़ों से सीखोगे जो कि सच नहीं है, ये छलावा है, और फिर हिंसक प्रवृत्ति का जन्म होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, जैसे ओ माय गॉड मूवी बनी, उसमें इतना बवाल हो गया, ओ माय गॉड 2 बहुत अच्छी मूवी थी। ऐसी मूवीज बननी चाहिए, अवेयर करना चाहिए, शर्माने की बात नहीं है, ये चीजें हैं, इनबिल्ट है। आपको पता है ना कि जब भी हम अपने दोस्तों से मिलते हैं या हर एक चीज में, गालियों में से लेकर सब जगह ये चीजें आती हैं, और ये बहुत डेंजरस है, ठीक है। गांव में जिस तरीके से प्रदर्शनी लगती है, भोजपुरी में जिस तरीके से औरतों को जिस, वो क्या है, ये छोटी छोटी चीजें। और उसके बाद फिर हम कहते हैं हमको इस पर बात नहीं करनी। जब आप बात नहीं करेंगे तो याद रखिएगा कि ऑब्सेशन बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना। ऑब्सेशन क्या होता है? जो चीज आपको मिलती नहीं है, ठीक है, obsessed हो जाते हैं आप उसको लेकर, या जो चीज हमेशा दिमाग में रहे। अब मिलना तो एक चीज है, लेकिन इतनी चीजें यहां पे रेडिली अवेलेबल हैं और आपको समझाया नहीं जा रहा है, obsessed हो जा रहे हैं। लोनलीनेस एक बहुत बड़ा कारण है, अकेलापन एक बहुत बड़ा कारण है। जापान और कोरिया में ये एक बहुत दिक्कत है। भारत में अच्छी बात है, इतनी दिक्कत नहीं, लेकिन ये आगे जाके दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि इसके सिम्टम्स अभी हमको देखने को मिल रहे हैं। बड़े-बड़े शहरों में इतना अकेलापन, पार्टनर नहीं है, हार्ट ब्रेक हो गया, अगेन समझाने वाला कोई नहीं है, तो फिर यही, यही ऑब्सेशन हो गया, ये हिसाब किताब। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर सही शिक्षा और सही टेक्निक्स, सही चीज़ें अगर नहीं हमने ली तो डेफिनेटली हम obsessed होंगे ही होंगे। एंड दिस इज दी जो ये भारत में प्रॉब्लम हो रही है। बहुत लोगों को ये चीज़ नहीं पता है या शायद उनको अनजाने में वो करते हैं। बहुत लोग की अलग अलग अजीब और तरीके की फैंटेसी होती है, आप समझ रहे हो, फेटिश जिसको बोला जाता है, बहुत डेंजरस है वो। It is very very dangerous. ये आपके दिमाग को हिंसक बना रही है, शायद आपको पता भी नहीं है। और इसमें बहुत लोग पीड़ित है, कुछ लोग छोड़ना चाहते हैं ये, लेकिन नहीं हो पाता उनसे, समझ रहे हैं। कुछ लोगों को चाहिए कि हाँ यस हमको अब नहीं, ये, ये हमारा ऑब्सेशन डेंजरस हो गया है, बट नहीं वो कर पा रहे, इतना उसमें अंदर डीप जा चुका है। और उसमें कहीं ना कहीं हम सब जिम्मेदार हैं। सेक्सुअल फ्रीडम देनी चाहिए, बिल्कुल देनी चाहिए, प्लस एजुकेशन, इन दोनों को कंबाइन करके, ठीक है ना। और टेक्निक्स तो मतलब वही है कि हमको बैक टू स्क्वायर वन, कि जैसे पहले होता था, पहले वो टेक्निक सिखाई जाती थी, पहले आपको ट्रेन किया जाता था, पहले आपको बताया जाता था कि आप ये एनर्जी कैसे कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ ये कुछ नहीं बताया जा रहा है, स्कूलों में इसकी बिल्कुल बात नहीं होती है। इसकी बात भी कर लोगे तो पता नहीं ऐसा लगता है क्या गुनाह कर दिया, ये हिसाब किताब। ओशो की किताब है संभोग से समाधि तक, मेरे ख्याल में वो सबको पढ़नी चाहिए। आपका क्या टेक है आप मुझे बताइएगा। और जैसा कि हमने बताया कि इस ऑब्सेशन को हम खत्म करेंगे, हमने जिम्मा लिया है जिसमें कोई बात नहीं करता, और आप विश्वास नहीं करेंगे सबसे ज़्यादा बेस्ट, मतलब हर कोई इसमें एनरोल हुआ है। तो इसमें कुछ नहीं है, साइकोलॉजिकल कोर्स है, फटाक से इस कोर्स को अवेल करें। वैसे भी जो भी इसमें है उनको बिल्कुल प्राइवेट रखा जाएगा, कोई किसी को नहीं बताने वाला। कल क्लासेस शुरू होंगी, उसके बाद फिर हम बैचेस बंद करेंगे। Thank you so much.